जब मैं law of attraction सीख रहा था, एक चीज हमेशा मेरे माइंड में आती थी कि एस्ट्रोलॉजी ये बोलती है कि आपकी लाइफ में ये चीज होगी और law of attraction ये बोलता है कि आप अगर इस चीज पे फोकस करोगे तो वो चीज आपकी लाइफ में आएगी। अब उनमें से एक ही चीज सही हो सकती है, या तो law of attraction सही हो सकती है जो बोलती है कि आपका फ्यूचर फिक्स नहीं है, या फिर एस्ट्रोलॉजी जो बोलती है आपका फ्यूचर फिक्स है, ये आपके साथ होने वाला है। तो मुझे शुरुआत में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता था और मैं जानता हूं कि काफ़ी सारे लोगों के माइंड में आज तक ये कंफ्यूजन होता है जब कभी उनको कोई एस्ट्रोलॉजर बोलता है, कोई प्रेडिक्ट करता है कि उनकी लाइफ में ये होने वाला है और वो घबरा जाते हैं कि अब क्या करें वो। तो आज इस वीडियो में मैं ढंग से ब्रेक डाउन करूंगा कि कैसे आप एस्ट्रोलॉजी को समझोगे from law of attraction point of view. Astrology में अलग-अलग हाउसेस होते हैं। अगर आप देखोगे किसी का भी बर्थ चार्ट उठाकर तो उसमें अलग-अलग हाउसेस होते हैं। हर एक हाउस का एक मीनिंग है। एक हाउस हो सकता है spirituality को लेकर, एक हाउस हो सकता है फाइनेंशियल ग्रोथ को लेकर, एक हाउस हो सकता है आपके रिलेशनशिप को लेकर। अब हर एक हाउस में आपके कुछ ना कुछ प्लैनेट्स हैं, ये चीज याद रखिए। अब दूसरी चीज, इस अर्थ पे आने से पहले, इस ये जन्म लेने से पहले आपने सब चीजें डिसाइड की थी। क्या चीजें डिसाइड की थी? आप इस विजन के साथ आए थे, एक थीम के साथ आए थे कि मैं एक ऐसी लाइफ जीना चाहता हूं जिसमें मैं ये चीजें विटनेस करूंगा, ये चीजें एक्सपीरियंस करूंगा। आपका सोल जानता था कि उसकी लाइफ में क्या मिशन होने वाला है वो, और वो मिशन लेकर उसने एक पेरेंट चुना, आपके माँ-बाप, आपका घर कहाँ होने वाला है, आपका, आपका प्लेस ऑफ बर्थ वो चुना, आपका प्लेस ऑफ टाइम वो चुना, और वही सेम एग्जैक्ट प्लेस और टाइम चुना जहां पर आपके जो वो प्लैनेट्स हैं उसी सेम हाउस से मैच करेंगे जिसमें आपको जाना है, जिसमें आपकी ग्रोथ होगी। तो अगर आपके सोल ने डिसाइड किया कि आप एक बहुत ही सक्सेसफुल, बहुत ही रिच पर्सन बनोगे, तो वो एक ऐसी हाउस में आपको वो प्लैनेट देगा जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिट हो। अब अलग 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 हाउसेस में, जैसे मैं बता चुका हूं, हर एक हाउस बताता है कि आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी, एक हाउस होता है फाइनेंशियल ग्रोथ होगी, तो ऐसे करके अलग अलग हाउसेस होते हैं। अब हर एक हाउस को आप मान लो एक स्टेज की तरह है। तो अगर आप ये देख रहे हो, यहां पर स्टेज है, अब स्टेज पे ये पर्सन खड़ा है, अब ये स्टेज पे पर्सन खड़ा है और यहां पर एक प्लैनेट है और मेरे ख्याल से यहां पर भी एक छोटा सा प्लैनेट है। अब इस हाउस में ये प्लैनेट इसके लिए पॉजिटिव है और ये वाला प्लैनेट इसके लिए नेगेटिव है।
तो जैसे आपके प्लैनेट हैं वैसे ही वो पर्टिकुलर चीजें जो इस हाउस से रिलेटेड है वो आपके पास होगी या आपसे दूर होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके एक हाउस में एक ऐसा प्लैनेट है जो आपके लिए पॉजिटिव है, जो आपको पढ़ाई करने में मदद करेगा, तो वो पढ़ाई वाली चीज आपके पास होगी, आपके लिए पढ़ाई करना इजी होगा। या फिर उसका ऑपोजिट, अगर एक ऐसे हाउस में हो जहां पर आपसे पढ़ाई नहीं होगी और आपका मन सिर्फ खेल कूद में लगेगा, तो आपके पास वो खेल कूद का ऑप्शन ज्यादा रहेगा। तो जैसे मैंने बताया कि एक हाउस में आप ये मान लो एक स्टेज है, स्टेज पे खड़े होकर वो पर्सन एक्टिंग कर रहा है। जैसे मैं आप लोगों के साथ एक्टिंग कर रहा हूं और ये मान लो रिमोट उठा रहा हूं या फिर ये माइक मेरे हाथ में है, ये सारी की सारी चीजें प्रॉप्स है। अगर एक्टिंग करते हैं, आपने देखा होगा कोई कुछ एक्टर कुछ चीजें उठाते हैं, कोई भी चीज उठाते हैं ड्रामा करते वक्त, वो उनका प्रॉप हुआ। उसी तरीके से उस हाउस में ये छोटे-छोटे जो प्रॉप्स हैं, ये छोटी-छोटी जो चीजें हैं, या तो उनके आस उनके पास होती है या उनसे दूर होती है। अब आपके पास वो प्रॉप्स हैं, आपको उनका ही फायदा उठाकर आपको आगे बढ़ना है। जो चीज आपके पास है उसका, उसको आपको बेस्ट यूज लेना है और उससे आगे बढ़ना है। अगर आपके इस हाउस में, इस पर्टिकुलर हाउस में जहां पर आपको पढ़ाई करनी है, आपके एग्जाम आ रहे हैं बट आपसे पढ़ाई नहीं हो रही और आपका ध्यान सिर्फ खेल और कूद में लग रहा है, खेल, खेल कूद में लग रहा है, तो आपको उसका फायदा उठाना है। कैसे फायदा उठाते हैं? आपको ये रिकग्नाइज करना है कि ये जो चीज आपकी लाइफ में आई है, ये इंसिडेंट जो आपकी लाइफ में आया है, वो कोई ना कोई पर्टिकुलर रीजन से आया है। आपने, आपके सोल ने ये पर्टिकुलर स्टेज इसलिए चुना ताकि वो आपके लिए खेल कूद आपके पास लेकर आए और पढ़ाई आपसे दूर रखे। तो ये प्लैनेट मान लो एक तरीके से आपको टेस्ट कर रहा है कि कहाँ कितनी डिटर्मिनेशन है आपकी कि आप पढ़ाई को पकड़ के रखो और खेल कूद को दूर रखो। तो ये समझ रहे हो, हर एक हाउस में जब हम बोलते हैं कि आपका बुरा वक्त चल रहा है, आपका अच्छा वक्त चल रहा है, कोई बुरा वक्त अच्छा वक्त नहीं होता, वो सिर्फ आपका नजरिया है। यूनिवर्स हम बोलते हैं आपको टेस्ट कर रहा है, बट एक्चुअली यूनिवर्स भी आपको टेस्ट नहीं कर रहा, आपका सोल आपको टेस्ट कर रहा है। आपका सोल ने ही ये डिसीजन लिया कि ये नेगेटिव प्लैनेट आपकी लाइफ में आना चाहिए ताकि आपको एक तरीके से एक टेस्ट रखे। आपका मान लो अगर आप कोई टेस्ट करते हो, कोई भी डिफिकल्ट सिचुएशन से बाहर निकलते हो, तो आपकी खुद की स्पिरिचुअल ग्रोथ होती है। तो वो स्पिरिचुअल ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए उस प्लैनेट को, उस नेगेटिव प्लैनेट को आपके हाउस में रखा गया है, और रखा गया भी नहीं है, आपने खुद चुना है।
तो अब क्या होता है जब हम बोलते हैं कि मैं चाहता हूं कि law of attraction use करूं ताकि मैं उस नेगेटिव प्लैनेट से दूर हट पाऊं, तो वो चीज़ काम नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि law of attraction क्या बोलता है? लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। तो अगर आप उसको लेबल दे देते हो उस प्लैनेट को कि ये नेगेटिव है, ये मुझे जज कर रहा है, ये मुझे टेस्ट कर रहा है, तो वो चीज़ आपके लिए काम नहीं करने वाली। आपको उसका बिल्कुल ऑपोजिट करना है। जब कोई नेगेटिव प्लैनेट आपके उस हाउस में आता है तो आपके पास जो प्रॉप्स हैं, ये छोटे-छोटे जो प्रॉप्स हैं, खेल कूद, पढ़ाई या जो, जो जो भी चीज़ें हैं आपकी, उसका आपको फ़ायदा उठाना है, उसको आपको thank you बोलना है कि वो चीज़ आपके पास है, वो नेगेटिव सिचुएशन आपके पास है। अब खैर खेल कूद और पढ़ाई वाला ऑप्शन शायद हर किसी की लाइफ में ये एग्जाम्पल काम नहीं करेगा, बट आप समझ सकते हो कि किस तरीके से मैं समझा रहा हूँ कि आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन है उसको thank you बोलना है। आपकी उस हाउस में कोई भी नेगेटिव प्लैनेट है उसको thank you बोलना है, क्योंकि उसके बिना आप स्पिरिचुअल ग्रोथ में नहीं जा पाते, उसके बिना आप ये वीडियो भी नहीं देखते, उसके बिना आप law of attraction के बारे में शायद जानते भी नहीं। तो उसको thank you बोलना है और फिर वो जो नेगेटिव प्लैनेट है उसकी एनर्जी चेंज होने लग जाएगी। क्यों चेंज हो रही है? क्योंकि आपकी खुद की एनर्जी चेंज हो रही है। अब कैसे? अगर आपको मैंने बताया, जैसे मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले कि जब आप पैदा हुए थे आपने ये डिसाइड किया था कि आप इस डेट पे पैदा होंगे और इस टाइम पे पैदा होंगे और इस जगह पे पैदा होंगे ताकि वो प्लैनेट आपकी एनर्जी से मैच करे। अब आप प्लैनेट की तो एनर्जी चेंज नहीं कर सकते, बट आप एक चीज चेंज कर सकते हो, आपकी खुद की एनर्जी। जब हम पैदा हो रहे थे हमने अपनी खुद की एक फ्रीक्वेंसी रखी थी जो मैच करती है उस प्लैनेट से, उस प्लैनेट से और उस प्लैनेट से। अब अगर आप अपनी खुद की एनर्जी चेंज करने लग जाओगे तो वो प्लैनेट जो नेगेटिव प्लैनेट है वो आपको पॉजिटिव करने लग जाएगा। अब इसी कारण से लोग जेमस्टोन पहनते हैं, क्योंकि आपकी खुद की एनर्जी चेंज होने लग जाती है। और दूसरी चीज़, इस कारण से ही लोग काफ़ी सारे ज्योतिषी और काफ़ी सारे एस्ट्रोलॉजर्स आपको ये बताएंगे कि आपको गरीबों की मदद करनी चाहिए, आपको इसको खाना देना चाहिए, उसको खाना देना चाहिए। बट मेरा जनरल आइडिया ये है कि अगर आप अच्छा काम करते हो, not from the point of view कि इस सिचुएशन को मेरे से दूर हटाओ, अगर इस, इस, इस मिशन के साथ करते हो तो उल्टा होगा। पर अगर आप इस मिशन के साथ करते हो कि मेरी लाइफ में ये नेगेटिव चीज़ आई है और मैं अपने आप को सुधारना चाहता हूँ, ये नेगेटिव टाइम मुझे कोई शिक्षा दे रहा है, मुझे कोई लेसन दे रहा है, उसको मेरे को पूरी हम्बल, हम हम्बली उसको एक्सेप्ट करना है।
तो जब ह्यूमिलिटी आती है आपके पास उस नेगेटिव टाइम पे, उसमें हाथ जोड़कर आपको बोलना है कि thank you, आपने ये मुझे चीज़ दिखाई। और इसी टाइम पे ho'oponopono बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर आप इस टाइम पे ho'oponopono करोगे तो वो नेगेटिव प्लैनेट आपके लिए पॉजिटिव हो जाएगा। जो एस्ट्रोलॉजर्स आपको बोल रहे थे कि आपके आपकी शादी नहीं होगी, या आपके एग्ज़ाम पास नहीं होंगे, या आपकी शादी टूट जाएगी, या आपके साथ एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट होगा, उसका बिल्कुल ऑपोजिट होने लग जाएगा। आप फ्लरिश होने लग जाओगे, आप फाइनेंशियली रिच होने लग जाओगे, आपकी लाइफ में वो पार्टनर आएगा। क्यों? क्योंकि आपने अपनी खुद की एनर्जी चेंज की है। अगर मान लो ये जो प्लैनेट है ये एक एनर्जी दे रहा था, एक पर्टिकुलर एनर्जी दे रहा था। अब मैंने यहाँ पर लिखा है हैशटैग वन ए, मान लो एनर्जी का नाम हम हैशटैग वन है और आपकी एनर्जी थी हैशटैग वन ए। तो अगर ये नेगेटिव प्लैनेट आप पे कुछ हावी पहुंचाना चाहता तो वो पहुंचा सकता, बट आपने अपनी खुद की एनर्जी चेंज कर दी, उसका नाम आपने रख दिया एनर्जी हैशटैग वन बी, तो वो नेगेटिव प्लैनेट का असर आप पे होएगा ही नहीं, क्योंकि आपकी एनर्जी और उसकी एनर्जी मैच ही नहीं करती। आप एक तरीके से ये मान लीजिए कि एक अगर आप मैग्नेट लेते हो, नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल वो दोनों रिपेल होंगे, उसी तरीके से वो दोनों रिपेल होने लग जाएंगे। ऑफ कोर्स ये एग्जाम्पल इस सिचुएशन में काम नहीं करेगा, बट आप समझ सकते हो उन दोनों की एनर्जी मैच नहीं करेगी। तो law of attraction और लॉ और एस्ट्रोलॉजी दोनों एक साथ काम करती है। उसको एक साथ में कैसे काम करना है, अगर आप एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हो, प्रेडिक्शन लेते हो, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से करना कि मैं जानना चाहता हूं कि मेरी लाइफ में आने वाली थीम कौन सी है, इस जो हाउस में ये जो प्लेनेट आ रहा है ये मुझे क्या सिखाने वाला है, या कौन सी कौन सी प्रॉब्लम्स आने वाली है मेरे लाइफ में, ताकि मैं उसके लिए प्रिपेयर रहूं। इस रीज़न से अगर आप जाते हो एस्ट्रोलॉजी के पास, एस्ट्रोलॉजर के पास, तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, उसमें कोई खराबी नहीं है। बट जिस टाइम पे अगर आपके माइंड पे उस एस्ट्रोलॉजर ने हावी कर दिया और ये प्रूव कर दिया कि ये लिखा हुआ है आपकी लाइफ में और ये होने वाला है, तो आपका ध्यान उधर जाएगा और जिस जैसे ही आपका ध्यान उधर जाएगा, law of attraction वो नेगेटिव चीज़ आपकी लाइफ में ज़रूर लाएगा। तो एक और चीज़ बोलते हैं कि सब कुछ लिखा हुआ है। एक्चुअली सही बोलते हैं सब कुछ लिखा हुआ है, क्योंकि सारी की सारी पॉसिबिलिटीज एग्जिस्ट करती है, पर सब कुछ लिखा हुआ है आपके लिए वो एक्चुअली ट्रू नहीं है। इसको समझाता हूं मैं क्विकली, मैंने बाकी वीडियोस में समझा रखा है, बट इसको शॉर्ट में समझाता हूं कि आपकी जो जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो उसके लिए वो पंडित जी बोल रहे हैं सब कुछ लिखा हुआ है। हाँ, वो लिखा हुआ है, वो चीज़ लिखी हुई है, बट उसके अलावा और भी बहुत सारी डिफरेंट डायरेक्शंस में आप जा सकते हो, वो भी लिखा हुआ है। इस मोमेंट में मैं आपसे बात कर रहा हूँ, वीडियो वीडियो बना रहा हूँ, वो पॉसिबल है। और इस टाइम पे बात करते वक्त एक प्लेन क्रैश करके मुझे मार सकता है, वो भी पॉसिबिलिटी है।
सब कुछ चीज़ें लिखी हुई है और वो सारी की सारी चीज़ों में से एक चीज़ पॉसिबल है आपकी पैरेलल रियलिटी में। एट द एंड जो मैटर करता है आपकी खुद की फ्रीक्वेंसी, आप किस तरीके से एनर्जी भेज रहे हो ताकि वो प्लैनेट आप पे असर कर पाए। और इसलिए अपने आप को चेंज करना ज़रूरी है। छोटी-छोटी चीज़ें, हम छोटी-छोटी गलतियां करते हैं और ऐसी ऐसी गलतियां करते हैं हम कभी भी हमारा ध्यान नहीं जाएगा। उन गलतियों को नोटिस करना ज़रूरी है और उन बिहेवियर्स को जानना ज़रूरी है, आपके बिलीफ सिस्टम को जानना ज़रूरी है और कैसे उसको प्रैक्टिकली चेंज कर पाए वो मैं आने वाले अपनी क्लास में बताने वाला हूँ जो संडे को होगी, संडे जनवरी 22, और उसके बाद आने वाले हर संडे को टिल फरवरी ट्वेल्थ चार क्लासेस होंगी, रोज़ हर हफ्ते एक से लेकर दो घंटे के बीच में होगी, जिसमें मैं बिल्कुल ब्रेक डाउन करूंगा कि कैसे आप अपनी खुद की एनर्जी चेंज कर सकते हो, कैसे कौन से कौन से डेली प्रैक्टिसेस रख सकते हो जिसके थ्रू आप अपने आप को चेंज कर पाओ। तो मैं बता रहा हूं कि जो मैं कोर्स लाने वाला हूं वो बहुत ही माइंड ब्लोइंग होगा और ये जो प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिसेस बताने वाला हूं मैं वो आपकी लाइफ में बिल्कुल मैजिक की तरह काम करेगी और ये मेरा वादा है कि आपकी लाइफ बिल्कुल नई डायरेक्शन में जाने लग जाएगी। तो अगर आप चाहते हो कि वो कोर्स ज्वाइन करें तो आप नीचे लिंक पे जा सकते हैं और परचेज कर सकते हैं। कोर्स, कोर्स फ्री नहीं है, जैसे मैं बता चुका हूँ पहले, कोर्स की वैल्यू है वन थाउजेंड रुपीज़, बट इसमें आपको पूरी वैल्यू मिलेगी। और मैं इस कोर्स को इसलिए पुश कर रहा हूँ, ये नहीं क्योंकि मुझे पैसे मिलेंगे, बट इसलिए क्योंकि मैंने इस कोर्स में बहुत ज़्यादा मेहनत की है। पूरे दिसंबर में बैठ के मैंने इस पूरे कोर्स को लिखा है, इसके ऊपर बहुत स्टडी की है और अलग-अलग प्रेजेंटेशंस बनाई है और मैं चाहता हूँ कि वो वेस्ट नहीं जाए और आप लोगों को बिल्कुल काम आए। सो थैंक यू एवरीवन। अगर आप चाहते हैं कोई क्वेश्चंस, कोई अलग वीडियो बनाऊं, कोई क्वेश्चंस हैं तो वो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए। आप मुझे Instagram पे भी रीच आउट कर सकते हैं और मैं आपके आंसर्स जल्दी आंसर करूंगा। Thank you.